Hii everyone, नमस्कार, welcome back to my channel Haridwar family vlogs. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे। आज मैं वीडियो शुरू कर रही हूँ किचन से ही, और बहुत बार ऐसा होता है कि मैं वीडियो किचन से ही शुरू कर लेती हूँ। तो सुबह का टाइम है और आज है vat savitri व्रत। आप सभी को vat savitri व्रत की बहुत सारी शुभकामनाएं। तो बस मेरे यहाँ भी आज vat savitri व्रत की पूजा है, व्रत है, तो बस उसी के लिए मैं यहाँ पे खाना बना रही हूँ और व्लॉग मैंने यहाँ से शुरू किया है। छोले बनाने वाली हूँ, छोले बॉयल होके रखे हैं और उसके लिए यहाँ पे कढ़ाई चढ़ाई है। जैसे ही ऑयल गर्म हो गया उसमें थोड़े से खड़े मसाले डाल लिए हैं, तेज़पत्ता, बड़ी इलायची, लौंग और छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का, जीरा, हींग, तो ये सब मैंने इसमें डाल लिए हैं। और बिना प्याज की सब्ज़ी बनाने वाली हूँ, मतलब छोले बनाने वाली हूँ। हल्दी, धनिया पाउडर, लाल मिर्च, तो सब मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और जैसे ही थोड़े से मसाले भुन गए, फिर मैंने इसमें अदरक, हरी मिर्च और टमाटर का पेस्ट डाल दिया है। टमाटर थोड़े ज़्यादा यहाँ पे मैं डाल रही हूँ। थोड़े से आज जो है छोले डिफरेंट टेस्ट के बनाने वाली हूँ, खट्टे वाले छोले। एक तो टमाटर ही थोड़े से ज़्यादा डाल दिए हैं और फिर मैं इसमें कुछ खटाई भी डालूँगी। नमक डाल दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग, और यहाँ पे छोले मसाला डाला है जिसमें लहसुन प्याज कुछ भी नहीं है, तो वो डाल दिया है। और एक चम्मच भर के डाल दिया है अमचूर पाउडर और साथ में गरम मसाला। गरम मसाला मैंने इसमें खड़े भी यूज़ किए हैं और पिसा हुआ भी डाला है, क्योंकि बिना प्याज की सब्ज़ी है तो थोड़ा सा मसाले ज़्यादा जाते हैं, तभी जाके स्पाइसी अच्छी सी बनती है। कवर करके छोड़ दिया था पकने के लिए। और यहाँ पे देखिए मसाले अच्छे से भुन चुके हैं, कलर चेंज हो गया है। अब मैं इसको अच्छे से चला रही हूँ और थोड़ा सा यहाँ पे भून लूँगी। फिर मैंने इसमें डाल दिए हैं ये छोले, जो कि पहले ही बॉयल करके मैंने रख लिए थे, जल्दी बॉयल होने के लिए रख दिए थे और रात मैंने इनको भिगो के रख दिया था। तो पानी मैं इसमें और ऐड नहीं करूँगी, पानी छोले में ही था, क्योंकि छोले बहुत ज़्यादा नहीं थे आज, तो कुकर में इतना पानी आ गया था। तो उनको मैंने कवर करके रख दिया है दूसरी साइड। और मैं इसी गैस के ऊपर सब कुछ करती हूँ जो भी बनाना होता है, क्योंकि कैमरा मेरा यहीं पे सेट अच्छे से होता है, इधर उधर अच्छे से सेटिंग ही नहीं हो पाती, तो मैं दूसरी साइड उसको जो है कर देती हूँ और फिर इस पे मैं अपना जो है दूसरा आइटम बनाना शुरू करती हूँ। तो यहाँ पे मैं हलवा बना रही हूँ, उसके लिए मैंने घी लिया है और एक कप सूजी ली है और करीब आधे से ज़्यादा कप मेरा घी का रहा होगा, अंदाजे से ही डाला है। आजकल गर्मी का मौसम है तो घी बिल्कुल मेल्ट रहता है, तो वो आपने देखा ही है। तो घी डाल दिया है और अच्छे से मैं सूजी को यहाँ पे भून लूँगी मीडियम आंच पे चलाते हुए।
तो बस थोड़ी देर में मेरी सूजी भुन गई है, कलर चेंज हो गया है, देखिए गोल्डन सा कलर दिखाई देने लगा है, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करूँगी। और गर्मी के सीज़न में ना इस तरह की जो सूजी वगैरह हमारी होती है बहुत जल्दी भुन जाती है, क्योंकि आँच को ज़्यादा ही तेज़ लगती है, चाहे हम कितनी भी लो कर लें। तो सूजी बहुत ही अच्छा सा कलर की हमारी हो गई है। फिर मैंने इसमें ऐड कर दिया है पानी, और पानी मैंने ठंडा ही लिया है, बॉयल नहीं डाला है आज। और साथ में ऐड कर दी है चीनी। और चीनी मैंने ली है, जैसे एक कप मैंने सूजी ली है तो आधे से ऊपर कप मैंने चीनी का लिया है। इतने में ठीक ठाक हलवा मीठा हो जाता है। अगर आप बहुत ज़्यादा मीठा हलवा खाते हैं तो थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हैं। आ, कई बार इस तरह से भी बना लेते हैं, जैसे हमने एक कप जहाँ तक सूजी ली है और चीनी भी वहीं तक ले, क्योंकि पानी भी जाता है घी भी जाता है तो उतना भी चल जाता है, लेकिन मैंने थोड़ा सा कम ली है यहाँ पे। और बस इसको पका लेना है। ड्राई फ्रूट वगैरह आज मैं कुछ भी इसमें ऐड नहीं कर रही हूँ। पानी हलवे में चार से पाँच गुना चला जाता है, सूजी के ऊपर डिपेंड करता है, कई बार बारीक सूजी होती है और कोई मोटी सूजी होती है, तो इस तरह से होता है मेजरमेंट इसका। और ड्राई फ्रूट आज नहीं डाला है, बिल्कुल सिंपल आज गांव वाला मैं हलवा बना रही हूँ। कभी-कभी गांव में ना इस तरह का हलवा पहले बनाया जाता था, इस तरह से नारियल ऊपर डाल के, सूखा नारियल, तो इस हलवे का टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है। और बिल्कुल आज घर की याद आ रही थी, मायके की। मेरे मायके में इसी तरह से पहले हलवा बनाया जाता था, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में हलवा बनता था पहले गांव में। अब तो गांव में भी उतना नहीं कोई मीठा खाता है। और इस तरह से नारियल डाल के बहुत ही अलग सा टेस्ट आता था। तो आज इस तरह से मुझे बिल्कुल मेरे घर की याद आ रही थी। और अब मैं यहाँ पे पूड़े बनाने की तैयारी कर रही हूँ। पूड़े भी बनाए जाते हैं, कुछ लोग इनको गुलगुले बोलते हैं, तो हमारे यहाँ गुड़ के पूड़े इनको बोला जाता है। तो बस उसी की तैयारी कर रही हूँ। गुड़ तो नहीं है इस बार, मैंने यहाँ पे शक्कर लिया है, जो हमारी गुड़ का पाउडर आप बोल सकते हैं, जैसे गुड़ शक्कर होता है, कुछ लोग नहीं जानते हैं, कुछ को पता है। तो वो शक्कर ली थी और उसको मैंने थोड़ा सा पानी डाल के भिगा के रख दिया था। फिर छान के अच्छे से उसमें जो है आटा मिला लिया है। और इसका मैं यहाँ पे कोई मेजरमेंट नहीं दे रही हूँ, मैं ये अंदाजे से ही कर दिया था। मेजरमेंट मैंने पहले दिया हुआ है पीछे, आ, करीब एक साल पहले की वीडियो है, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आ, वो आप चेक कर सकते हैं। और बस जैसे ही मेरा ऑयल गर्म हो गया है, फिर मैंने इसमें डाल दिए हैं एक एक करके ये पूड़े। और ये हाथ से ही डाले जाते हैं, चम्मच वगैरह से नहीं डाले जाएंगे। और बस जैसे ही थोड़ा सा ये सिकेंगे, फिर इनको मैं हिला डुला के इस तरह से सेक लूँगी एक अच्छा सा कलर आने तक।
बहुत ही टेस्टी लगते हैं, अच्छे लगते हैं खाने में और सबको पसंद अलग अलग होती है, लेकिन जिनको मीठा पसंद है ना तो मेरे घर में तो ये बच्चों को बहुत पसंद है। अंश को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद है और मुझे भी और मेरे ससुर जी को भी। तो पापा तो फ़िलहाल नहीं है यहाँ पे, गाँव में ही है अभी, लेकिन सबको बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा तो नहीं बना रही हूँ आज। वैसे इनको हम ज़्यादा भी बना सकते हैं, कई दिन तक चल जाते हैं, ख़राब नहीं होते हैं और खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। खीर के साथ आप इनको खा सकते हैं, दूध की खीर या फिर ठंडा दूध लेके बहुत ही टेस्टी लगते हैं ठंडे दूध के साथ। तो देखिए यहाँ पे हलवा भी तैयार है, पूड़े भी तैयार हैं और छोले भी तैयार हैं। तो सब कुछ मेरा बन चुका है और कढ़ाई गरम है तो आटा तैयार है। साथ साथ मैं यहाँ पे पूरियाँ सेक लूँगी। तो बस यहाँ पे मैंने कुछ पूरियाँ सेक ली हैं और कुछ मैं बाद में सेक लूँगी क्योंकि पूजा में चाहिए होंगी, भोग के लिए चाहिए होंगी भगवान जी को भी। तो दोनों जगह भोग लगेगा जो बाहर मैं पूजा करूँगी और मैं पूजा बाहर करने वाली हूँ क्योंकि बाहर नहीं जा रही हूँ। जो वट वृक्ष होता है तो वहाँ पे मैं नहीं जा रही हूँ, घर में ही मंगा लेते हैं तो उसकी एक टहनी बोलते हैं हम, तो वो मंगा लेते हैं और घर में ही मैं उसको लगा लूँगी बाहर गार्डन में, तो वहीं पे मैं पूजा कर लूँगी। बस ऐसा ही लग रहा है यहाँ पे पूजा करते हुए जैसे कि मैं बाहर ही कर रही हूँ। तो अब मैं सारा सामान लेके आ गई हूँ बाहर और यहाँ मैंने वट वृक्ष लगा लिया है। आ, बाहर ऐसा लग रहा है जैसे मैं बाहर ही चली गई हूँ पूजा करने के लिए, बिल्कुल ऐसा ही लग रहा था। यहाँ बहुत अच्छा लग रहा है। हालांकि मैं अंदर लगा लेती थी लेकिन फिर मिट्टी लेके जाओ, ऐसे करो वैसे करो, तो मैंने यहाँ इजी करने के लिए यहीं पे लगा लिया गार्डन में ही। तो यहाँ बहुत अच्छा लग रहा है और जैसे मुझे पूजा करनी है, जो मुझे पूजा में सामान चाहिए वो मैंने सब कुछ यहाँ पे रख लिया है। बहुत ज़्यादा सामान नहीं है क्योंकि मेरे यहाँ पे मार्केट नहीं खुल रहा है, चूड़ियाँ वगैरह लानी थी लेकिन नहीं मिल पाई, कोई बात नहीं, जो घर में है उससे मैं काम चला लूँगी। तो पूजा मेरी हो गई है, भोग लग गया है भगवान जी को भी, सब कुछ हो गया है। और अब मैं फिर से यहाँ पे पूरी सेकने लगी हूँ। पहले मैंने थोड़ी ही बनाई थी तो बाद में मैंने सोचा पहले क्यों सारी बना के ठंडी करनी, तो बीच में मैंने पूजा कर ली है। और लेट भी हो रहा था इनको ऑफिस जाने के लिए, तो फिर मैंने इनका लंच वगैरह पैक करके दे दिया है। और यहाँ पे थोड़ी सी पूरियाँ मेरी बची हैं तो बाद में मैं ये सेक रही हूँ यहाँ पे। सुबह का इनका ऐसा ही होता है, थोड़ा जल्दी का ही होता है और कई बार लेट हो भी जाता है, तो लेट तो हो ही गए हैं थोड़ा बहुत, क्योंकि इतना सारा खाना बना है, इतना काम था सुबह आज बहुत ज़्यादा, बारिश वगैरह काम बहुत ज़्यादा बढ़ा देती है। तो बस यहाँ पे मैं थोड़ी सी पूरियाँ हैं ये बची हुई, मैं इनको भी सेक लूँगी।
Hii everyone, कैसे हैं आप सब? हैप्पी vat savitri व्रत। आप सभी को vat savitri व्रत की बहुत सारी शुभकामनाएँ। कुछ लोग बड़मावस बोलते हैं, हमारे यहाँ बड़मावस ही बोला जाता है, तो बड़मावस की बहुत सारी शुभकामनाएँ। और मेरे यहाँ पूरा फास्ट तो नहीं होता है पूरे दिन का, लेकिन हाँ जैसे ही फास्ट हमने रखा है तो खाना वाना जब तक बनता है, पूजा होती है, तब तक फास्ट रहता है। और अब मैंने अपना फास्ट खोल लिया है, तो अब आपसे मिली हूँ। खाना पीना सबका हो गया है और किचन मेरी भरी पड़ी है। बहुत बुरी हालत किचन की है और सुबह से लगे लगे थकान हो गई थी, तो थोड़ा सा मैं लेट भी ली हूँ <laughs> किचन से आने के बाद चाय वगैरह ली, क्योंकि चाय आज सुबह नहीं हुई थी, तो एक ही बार बाद में ही लिया है सब कुछ, पानी चाय जो भी, पानी भी नहीं पीते हैं जब तक तो फास्ट रखते हैं, तो पूरा फास्ट नहीं होता है। हाँ, कुछ लोगों के यहाँ आज पूरा फास्ट रखा जाता है, शाम को खोला जाता है, लेकिन हमारे यहाँ ऐसा नहीं है। और मेरे मायके में ये त्यौहार मनता भी नहीं है, मेरे मायके में नहीं होती है ये बड़मावस। बड़मावस मैंने सुना भी यहीं पे आके है, ससुराल में ही, तो मेरे मायके में नहीं पता कि vat savitri व्रत क्या होता है। तो बस यहाँ मेरी sasu maa जैसे करती थी मैं वैसे ही करती हूँ, सारे रीति रिवाज वही फॉलो करती हूँ जो मम्मी करती थी, तो कुछ भी मैं नहीं छोड़ती, चाहे वो कुछ भी कोई भी त्यौहार हो, जितना मैं करती थी उतना मैं करती हूँ। और सबके देखिए रिवाज अलग होते हैं, कोई कैसे पूजा करता है, किसी के यहाँ कुछ होता है तो किसी के यहाँ कुछ होता है। तो मेरे यहाँ बिल्कुल सिंपल एक छोटी सी पूजा होती है। पहले मैं बाहर जाके बड़ की पूजा कर लेती थी, जो बड़ का बरगद का बड़ा पेड़ होता है, तो उसकी कर लेती थी, लेकिन अब लॉकडाउन में या फिर पहले भी मैं ऐसे कर लेती हूँ घर में ही, बड़ की जो है एक टहनी ले आते हैं तो उसको लगा के उसकी पूजा कर लेते हैं। तो बस मैंने ऐसे ही सब कुछ किया है और मम्मी के आगे से ही ऐसे ही करते हैं। मम्मी थी जब तो तब भी घर में ही करते थे, मम्मी भी बाहर नहीं जाती थी। और फिर बीच में मैंने कुछ साल बाहर जाके पूजा की है बरगद के पेड़ की, तो अब मैं घर पे ही मंगवा लेती हूँ और घर पे ही पूजा होती है। और अब तो लॉकडाउन है, कुछ ज़्यादा सामान मिल भी नहीं रहा है पूजा पाठ के लिए भी कुछ भी, क्योंकि मेरे यहाँ अभी तक मार्केट नहीं खुलनी शुरू हुई है, तो सब कुछ ऐसे ही है। लेकिन जो भी था जैसे भी था, व्रत हो गया, पूजा हो गई। और बताइएगा आप लोगों के यहाँ भी vat savitri व्रत होता है नहीं होता है, किसके यहाँ होता है किसके नहीं, और कैसे पूजा की जाती है। पूजा की कोई मैं जो है वीडियो नहीं बनाती हूँ, क्योंकि सबके रीति रिवाज अलग ही होते हैं। तो जैसे जिसका होता है वैसे कर लेते हैं। तो बस अब मैं किचन में चलूँगी। किचन का पूरा काम अभी तक ऐसे ही है। किचन में लगने वाला है कम से कम एक घंटा। सारे बर्तन खाली करने, सब कुछ खाली करना। ये ऑफिस जा चुके हैं, इनका लंच पैक करके दे दिया था और फिर मैंने रेस्ट किया। गर्मी बहुत ज़्यादा लग रही थी किचन में, बहुत ज़्यादा। पिछले चार पाँच दिन से इतनी गर्मी है कि पूछिए मत। और आज रात में ना तूफ़ान और बारिश भी आया है, मतलब बारिश थोड़ी आई है, तूफ़ान आया है। जैसे ही मैं सुबह उठी ना, इतनी हालत ख़राब थी धूल मिट्टी से, बारिश कम आई है तो इतना गंदा था। फिर आज पूरे घर के अंदर से बाहर तक साफ़ सफाई भी सुबह सुबह ही करनी पड़ी। पहले उधर धुलाई की, फिर पीछे की साइड, और फिर पोछा भी लगाया, क्योंकि त्यौहार है, खाना वाना बनता है, पूजा होती है, तो ऐसे अच्छा भी नहीं लगता। और आज मैंने किसी को उठाया भी नहीं था, ना बच्चों को उठाया ना इनको उठाया, तो मैंने अकेले ही पहले आज सारा काम किया। थोड़ा जल्दी उठ गई थी क्योंकि त्यौहार था, और फिर सोच रही थी कि पूजा सुबह सुबह ये हो जाए ना तो अच्छा भी रहता है। फिर ये लंच लेके जाएंगे, नहीं तो फिर अपना वही दोपहर के टाइम में होगी, तो पूजा का काम था, तो इसलिए मैंने सुबह जल्दी जल्दी ही कर लिया। और साड़ी पहननी थी आज मुझे, लेकिन एक तो बारिश हो रही थी और ऊपर से गर्मी इतनी थी कि मेरा मन बिल्कुल भी साड़ी पहनने को नहीं हुआ, और सुबह इतनी जल्दी जल्दी में होता भी नहीं है। अगर हाँ दोपहर में खाना बनता, लंच के टाइम पे बनता तो फिर तो हो भी जाता है। तो ये पूजा का काम ऐसा है, तो सुबह सुबह नहीं मैंने साड़ी पहनी। और सही बताऊँ, मैं साड़ी पहनने का कई दिन से सोच रही हूँ घर में, लेकिन गर्मी न छोड़ो, क्या करना है। कुछ लोगों के यहाँ तो बहुत ज़्यादा जो है बड़ा सा बायना निकाला जाता है, सारा श्रृंगार का सामान सास को देते हैं, तो इस तरह से तो मेरी तो सास नहीं है, लेकिन मैं पापा को दे देती हूँ खाना वाना निकाल के। तो आज तो वो भी नहीं था, आशीर्वाद भी नहीं मिला बड़ों का किसी का भी, तो आज मैंने इन्हीं से आशीर्वाद ले लिया पैर छू के। और वैसे भी पति के पैर तो छूते ही हैं, करवा चौथ हो, करवा चौथ का व्रत होता है उसमें भी छूते हैं, और ये vatsavitri का भी तो पति की लंबी उम्र के लिए ही होता है, तो इसमें भी तो बस वही सब हुआ। तो चलिए जी, अब मैं किचन क्लीन कर लेती हूँ। बर्तन बहुत बुरी हालत है, जब तक किचन ना समेट जाए ना तो ऐसा लगता है कि पता नहीं कितना काम फैला पड़ा। हालांकि मेरा और कोई काम नहीं है, सारी साफ़ सफाई मैंने सुबह कर ली थी, लेकिन फिर भी बड़ा भारी सा लगता है। तो बस अब मैं किचन में चलती हूँ, काम निपटा लेती हूँ अपना, फिर मिलूँगी इसके बाद, जो होगा आगे देखते हैं क्या करते हैं। चलिए तो
बर्तन वगैरह मैंने सब कर लिए हैं, पहले खाली किए फिर किए, दूध बॉयल हो गया है क्योंकि दूध भी आ गया था। और अब मैंने किचन को कर दिया है क्लीन। और जैसे ही मैं यहाँ पे वॉइस ओवर कर रही हूँ तो मैंने देखा कि एंड तो मैंने किया ही नहीं, कल मैं इतना बिज़ी हो गई थी, फिर दिमाग से ही निकल गया कि वीडियो भी मैंने शुरू किया था और उसका एंड भी अभी तक नहीं किया। तो जैसे ही वॉइस ओवर एडिट करने लगी तो याद आया, फिर मैंने नहीं किया। तो बस यही थी आज की वीडियो।
छोटा सा वीडियो है, एंजॉय करिएगा। और आज की वीडियो में आपको कुछ भी अच्छा लगा हो, कोई की भी क्लिप अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। मिलूंगी कल आपसे एक प्यारी सी अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.